यह जो मारपीट का वीडियो आप देख रहे हैं कहीं और का नहीं बल्कि chandigarh का है और यह मारपीट हो रही है अतुल्य लैब में। और यह मारपीट और कोई नहीं बल्कि chandigarh के सेक्टर 11 में कोठी नंबर 10 और 11 में चलने वाली अतुल्य लैब व बिल्डिंग ऑनर विनोद सिंगला, उनके बेटे करण सिंगला द्वारा यहां के लैब प्रबंधक को पीटा जा रहा है। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि किस तरह से लात घूसों के बरसात हो रही है। हालांकि मामला पुलिस के संज्ञान में है। लैब प्रबंधक अनुज और पंकज की तरफ से इन हमलावरों के खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट की गई है, सीसीटीवी फुटेज भी दे दी गई है। लेकिन घटना के 48 घंटे बीत जाने के बाद भी इस मामले में पुलिस द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की गई। इसको लेकर पीड़ित अतुल्य लैब प्रबंधक में रोष व्याप्त है और वह इस मामले में एसएसपी कुलदीप सिंह चहल से भी मिलने जा रहे हैं। हैरानी की बात तो यह है कि यह सब घटना मंगलवार सुबह उस समय हुई जब दर्जनों पेशेंट उनके तीमारदार टेस्ट करवाने यहां पर अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे। ऐसे में मेन एंट्री का मोटा शीशा भी टूटा, जिसमें यहीं बैठे एक बाप और बेटी बाल बाल बचे। इस viral video में, इस फुटेज में साफ दिख रहा है कि अतुल्य लैब प्रबंधक पंकज कांसल अपने काउंटर पर एक महिला स्टाफ के साथ कुछ बात कर रहे हैं। तभी साथ खड़े रामेश्वरा हॉस्पिटल के ओनर विनोद सिंगला उनको कुछ कहते हुए निकलते हैं। पंकज उनको रोकने का प्रयास करता है, वह उन्हें पीछे धकेलता है। उस समय वहां मौजूद कुछ युवक पंचकूला को खींचकर जमीन पर गिरा देते हैं और उस पर मार पीट शुरू कर देते हैं, लात घूसों से हमला कर देते हैं। इस के बीच में विनोद सिंगला का बेटा करण भी दिख रहा है और बीच बचाव करने के लिए जब लैब की महिला स्टाफ आगे बढ़ती है तो उसको हमलावर पीछे कर देते हैं। पुलिस को यह वीडियो मिल चुकी है। इस पर क्या कार्रवाई होती है अब यह देखना होगा। इस सारी घटना को लेकर लैब की एक महिला कर्मचारी व एक टेक्नीशियन हमलावरों को पीछे धकेलते और उनके हाथ जोड़ते हुए भी दिखे, मारपीट बंद करने का आह्वान करते हुए दिखे, अपील करते हुए दिखे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। क्यों हुआ यह सारा माजरा, इसकी जांच पुलिस कर रही है। लेकिन हमलावर समाचार लिखे जाने तक, समाचार पढ़े जाने तक पुलिस गिरफ्त में नहीं आए थे।